गाइस आज हम देखने वाले हैं jQuery के अल्टीमेट कोर्स में कि document.ready होता क्या है, इसका क्या यूज़ है। बेसिकली ये Beginners को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में फंसाने वाला होता है, ठीक है, क्योंकि उन्हें मतलब समझ में नहीं आता तो वो इसे यूज़ नहीं कर पाते ठीक तरीके से, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि फिर भी आप प्रॉब्लम में आते हैं तो आप हमारे WhatsApp Group को जरूर ज्वाइन करें, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये ज़रूरी है कि Beginners को कि डॉक्यूमेंट का मतलब समझ में आना ज़रूरी है। डॉक्यूमेंट होता क्या है, बेसिकली व्हाट इज़ डॉक्यूमेंट. तो डॉक्यूमेंट क्या होता है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये आपको मेरी स्क्रीन पर एक jQuery नाम की एक इमेज दिखाई दे रही है, ठीक है। और यहाँ पे ये कुछ टेक्स्ट लिखा दिखाई दे रहा है, document.ready, join our WhatsApp group, and then ये आपको साइड में की दिखाई दे रहा है। एंड then जो बैकग्राउंड में ब्लैक कलर का जितना भी आपको दिखाई दे रहा है ना, वो एक डॉक्यूमेंट है। अब आप बोलोगे कि ये डॉक्यूमेंट कैसे है। डॉक्यूमेंट अगर मैं यहाँ से इंस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है, इंस्पेक्ट करता हूँ एंड then मैं यहाँ से ये वाला सेलेक्ट करके एंड then ये जितना भी मेरे को अभी ब्लू कलर से में दिखाई दे रहा है, हाईलाइटेड जो आपको दिखाई दे रहा है, ये सारा का सारा डॉक्यूमेंट है। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि ये जो है आ, ये ये जो आपको ये ऐप ऐप दिखाई दे रहा है मेरा, तो यहाँ से जो ऊपर का है वो मतलब ये जहाँ पे ऐप्स भी लिखा हुआ है ना वो डॉक्यूमेंट नहीं है, पर उससे नीचे का जो मेरी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है जहाँ पे मैं ब्राउजर को चला सकता हूँ, लाइक अगर मैं यहाँ पे गूगल डॉट कॉम डालता हूँ, ठीक है, गूगल डॉट कॉम डालता हूँ, तो ये जितना अभी मेरे को पेज खुला दिखाई दे रहा है ये क्या है, बेसिकली एक डॉक्यूमेंट है जिसको मैं इंटरेक्ट कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट को आपका मतलब समझ में आया कि जो भी आपकी वेबसाइट लोड हो रही है, जितनी स्क्रीन में आपकी वेबसाइट लोड हो रही है उसको हम बोलते हैं डॉक्यूमेंट, ठीक है। अब आप बोलोगे कि डॉट का क्या मतलब है, डॉक्यूमेंट डॉट, ठीक है, बेसिकली मैंने डॉट लगा रखा है और हालांकि जो इसका स्टेटमेंट होता है लिखने का वो कुछ तरीके से होता है। देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट के आगे एक ब्रैकेट्स और लगा होता है एंड then dot, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे वैसे लिखा है क्योंकि डॉक्यूमेंट डॉट ही बोलते हैं हम ज़्यादातर इसे, एंड then यहाँ पे डॉक्यूमेंट हम पास कर होते हैं। तो अभी देखिए ज़्यादा कंफ्यूज मत होइए, डॉट को हम बाद में डिस्कस करते हैं, बट रेडी का मतलब आप जान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया डॉक्यूमेंट का मतलब होता है जितना भी आपके वेब पेज लोड हो रहा होता है, ठीक है। एंड then रेडी का क्या मतलब होता है, रेडी जैसा कि आप बोलते हैं तैयार होना, ठीक है। तो ये क्या है, document.ready मतलब डॉक्यूमेंट का तैयार होना, ठीक है। यहाँ पे इसका मतलब ये हो रहा है, ठीक है, मतलब डॉक्यूमेंट का रेडी होना या तैयार होना, जो भी आप बोल सकते हैं। मतलब जो वेबसाइट आपकी लोड हो रही है जहाँ पे भी, लाइक अगर मैं यहाँ पे अपनी कोई वेबसाइट खोल लेता हूँ तो जितने भी में भी मेरी वेबसाइट लोड हो रही है, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है मेरी वेबसाइट लोड हुई है, जितने भी मेरे सेक्शन में लोड हुई है, तो ये क्या है डॉक्यूमेंट और ये रेडी हुआ है, मतलब मेरे को दिखाने के लिए, अपने आप को डॉक्यूमेंट को दिखाने के लिए वो मेरे लिए रेडी हुआ है, ठीक है। तो तैयार हुआ है जब मेरे को वो दिखा पा रहा है अपने आप को, ठीक है।
तो इसलिए हम यहाँ पे बोलते हैं इसको document.ready. I hope कि आपको इन दोनों वर्ड से कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी, ठीक है। फिर भी कोई प्रॉब्लम है, डाउट है तो आप कमेंट करें, ज्वाइन करें हमारे WhatsApp Group को। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना कैसे इन्हें यूज़ करना होता है। देखिए अब आप बोलोगे कि ये तो आपने डायरेक्ट यहाँ पे लिखा रखा है, क्यों लिख रखा है, वो बेसिकली हमें नहीं समझ में आया, ठीक है। तो हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं। आप beginners हैं, मैं भी आपको beginners सिंह सिखा ही रहा हूँ, ठीक है। तो हमने देखिए ऑलरेडी बताया हुआ है कि JavaScript को, वो सॉरी jQuery को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं अपने फाइल्स में। तो एक तो होता है CDN को वहाँ से डाउनलोड करो एंड then यहाँ पे यूज़ करो। एक होता है डायरेक्ट CDN का ही लिंक यूज़ करो, ठीक है। तो दोनों में फ़र्क काफ़ी है। तो आपने हमारे पिछले ट्यूटोरियल्स नहीं देखे तो आई बटन पर जाएं एंड then checkout करें। तो देखिए हाँ, अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं document.ready कैसे हमें यूज़ करना होता है। तो देखिए जब भी आप jQuery यूज़ करोगे तो आपको ये ज़रूरी है कि डॉलर का साइन लगाना ही लगाना होगा, डॉलर साइन लगाना ही लगाना होगा। एंड then आप जो है यहाँ पे पैरेंथेसिस लगाएंगे, तो पैरेंथेसिस लगाना होगा आपको, जैसा कि आपने JavaScript में भी पढ़ा होगा इफ कंडीशन के साथ, वाइल लूप के साथ, do while के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपको बेसिकली लगाना ही लगाना होगा जब भी आप jQuery यूज करे हुए, ठीक है, डॉलर एंड then parenthesis. अब आपको क्या करना है, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं डॉक्यूमेंट के रेडी होने की, ठीक है। तो सबसे पहले जो काम करोगे आप, कभी भी कितने भी बड़े डेवलपर क्यों ना बन जाओ jQuery में, आप सबसे पहले क्या करें, document.ready जरूर लगाएं। और नहीं लगाओगे तो कोई बात नहीं है, पर document.ready लगाने से क्या है कि आपकी क्वेरी तब चलेगी जब आपका पेज तैयार हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं document.ready लगाऊंगा तो जो मेरी वेबसाइट है जब मेरी लोड हो गई है, देखिए यहाँ से मैं लोड करता हूँ, देखिए अभी काफ़ी थोड़ा सा टाइम लेती है पर आपको दिखाई नहीं देता कि कितना टाइम लिया है, ठीक है। मतलब फास्ट ज़्यादा काम होता है, ठीक है। तो इसलिए जब तक रेडी नहीं होती जब तक आपका कोड नहीं चलना चाहिए jQuery का, ठीक है। एंड then चल जा, जैसे ही आपकी वेबसाइट जो है रेडी हो जाती है एंड then आपका कोड चलना चाहिए, ठीक है। मैं दोनों में फ़र्क बताऊंगा कि कब कैसे चलना चाहिए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं document.ready, तो हमें ये चेक करना है कि जब डॉक्यूमेंट रेडी हो जाए तब हमारा कोड चले। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या लिख रहे होते हैं, बेसिकली पैरेंथेसिस के अंदर क्या लिखेंगे हम, डायरेक्ट डॉक्यूमेंट, ठीक है गाइस। आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लिखना है एंड then dot लगाना है। डॉट हम इसलिए लगा रहे होते हैं क्योंकि यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट का जो मेथड है वो रेडी कॉल कर रहे हैं। मतलब हमें पता है कि ये जो डॉक्यूमेंट आपको दिखाई दे रहा है पूरा मेरी स्क्रीन पे, उसके रेडी का पास मेथड होता है। जैसे आपके पास एक तैयार होने का फीचर होता है ना कि तैयार होना है मुझे, तो ऐसे ही डॉक्यूमेंट के पास जो आपकी वेब स्क्रीन दिखाई देती है, जो भी आपको वेब पेज दिखाई देता है, उसके भी पास एक मेथड होता है, रिजर्व्ड मेथड है कि भाई मेरे को जब रेडी कॉल करोगे तो मैं तैयार हो जाऊंगा, जब उसके बाद काम करूंगा उसके साथ, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, भाई डॉक्यूमेंट जब तुम रेडी हो जाओ ना, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं डॉट रेडी।
जब रेडी हो जाओ तो हमने यहाँ पे मेथड कॉल कर लिया डॉट रेडी। जब तुम रेडी हो जाओ तब हमारा ये मेथड चलना चाहिए, ठीक है। एंड then काम क्या करेगा वो आपको क्या करना होता है, इसके अंदर आपको इनर फंक्शंस पास करने होते हैं। बेसिकली अगर आपने JavaScript में पढ़ी होगी हमारे ट्यूटोरियल्स तो आपको अच्छे तरीके से पता होगा, इसलिए मैं बोलता हूँ कि JavaScript जरूर पढ़िए, ठीक है। तो ये आपको स्ट्रक्चर समझ में आया होगा कि जब भी आप jQuery यूज करेंगे तो डॉलर लगाएंगे एंड then parenthesis तो आपको 100% लगाने हैं, एंड then इसके अंदर हम सिलेक्टर्स पास कर रहे होते हैं बेसिकली। तो अभी सिलेक्टर्स क्या है, बेसिकली सिलेक्टर हमारा जो है पूरा डॉक्यूमेंट है, मतलब पूरा वेब पेज है जिसे हम डॉक्यूमेंट भी बोलते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे डायरेक्ट डॉक्यूमेंट पास कर दिया एंड then ready, मतलब इस पेज के रेडी होने की बात कर रहे हैं। लाइक अगर मैं यहाँ पे इस वेबसाइट की बात करूँ तो जैसे ये वेबसाइट रेडी हो जाए तब हमारा जो है कोड चलना चाहिए, ठीक है। तो हम इसके अंदर क्या करते हैं, बेसिकली एक फंक्शन पास कर देते हैं इनर, ठीक है। तो ये हमने पास कर दिया एंड then यहाँ पे आप अपना कोड कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पे इस मेथड का बनाने का क्या पर्पस रहा कि यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं इससे कि डॉक्यूमेंट बाई जब आप रेडी हो जाओ तो हमारे इस फंक्शन को कॉल करो और इस फंक्शन के अंदर जो भी कोड लिखा है उसे अब आप एग्जीक्यूट करो, ठीक है। तो यहाँ पे हम अलर्ट लगा देते हैं, ठीक है, like hello and then refresh. तो यहाँ पे सॉरी यहाँ पे रिफ्रेश करना था मेरे को, मैं भी वहाँ पे कर रहा हूँ अपनी वेबसाइट पर, देख सकते हैं यहाँ पे हेलो आ गया। तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ये हेलो तब चला जब आपका जो है ये index dot H T M L file ready हो गई, ठीक है, वरना ही चलता नहीं। अगर देखिए बाय the way यहाँ पे मैं इसको बाहर लगाता हूँ तो ये क्या है, बिना पेज लोड हुए, मतलब जब तक पेज रेडी भी नहीं होगा जब तक ये अलर्ट चला देगा। देखिए मेरे को रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं हो पा रही जब तक ये कॉल करा दे रहा है मेरे को। और देखिएगा आप, देखिए जैसे देखिए पेज लोड हो, मतलब लोड, लोड होने के लिए रेडी होता है तभी यहाँ पे करा देता है। पर वो क्या है, जब हम इसके अंदर पास कर रहे होते हैं रेडी के अंदर, मतलब हम बोल रहे होते हैं कि जब भैया हमारा पेज रेडी हो जाए तब हमारी स्क्रिप्ट चले, ना कि पहले चले। तो देखिए अभी मैं क्या करता हूँ रिफ्रेश, तो देखिए अभी जो है आपको दिखाई दे रहा होगा रिफ्रेश, मतलब अभी नहीं चल रहा, मतलब पहले रिफ्रेश चल रहा था अब यहाँ पे नहीं चल रहा, मतलब कि पेज लोड हो गया एंड then आपका अलर्ट चला है। अगर बाय the way मैं यहाँ पे देखिए दोबारा रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए अभी देखिए पेज लोडिंग पर नहीं है और पेज लोड हो चुका है, मतलब आपके पास पूरा रेडी हो चुका है तब आपको अलर्ट शो करा रहा है। अगर बाय the way मैं इसी को बाहर लगाता हूँ तो क्या होगा, देखिए मैं यहाँ से बाहर लगाऊँ, इसे ओके करता हूँ एंड then save करके यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ एंड then देख सकते हैं गाइस अभी मतलब पेज रेडी नहीं हुआ उससे पहले उसने अलर्ट चला दिया। तो ये बेवकूफ़ी वाला काम होता है, ठीक है। तो इसलिए स्मार्ट बनिए, जब भी आप jQuery यूज कर रहे हैं तो आप ये वाला मेथड हमेशा यूज करें। देखिए अलर्ट अगर आप बाहर लगा रहे हैं देखिए तो आपका जो पेज लोड होने ही लग रहा है, होने ही लग रहा है, मतलब उसे तैयारी नहीं होने दे रहा पेज को, और जब तक आपकी स्क्रिप्ट चल रही है तो ये बेवकूफ़ी वाला काम है। अगर आप देखिए इसी अलर्ट को अगर आप इसके अंदर लगाते हैं तो ये क्या करेगा, पहले आपके जो डॉक्यूमेंट को है पूरा रेडी करेगा, मतलब पूरा पेज सही तरीके से डिजाइन, मतलब सब कुछ लोड कर दे। जैसे आप रेडी, जैसे आपसे ही मैं बोलूँगा, अगर आपको रेडी होना हो तो आप हेयर कट वगैरह या कपड़े परफ्यूम लगा करके सब रेडी रहते हैं, ठीक है। पर उससे पहले अगर कोई दरवाजे पर मतलब दस्तक दे दे तो कितना बुरा लगेगा ना, तो इसी तरीके से, ठीक है। तो इसलिए पहले तैयार हो जाओ एंड देन गेट को ओपन करो, ठीक है। तो सेम यहाँ पे देखिए, अब मैं रेडी मतलब यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो देखिए पेज लोड नहीं होगा। अब पेज लोड होने के बाद यहाँ पर आपको अलर्ट दिखाई देगा एंड देन पेज लोड हो चुका हुआ, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे पेज यहाँ पे लोड हो चुका है, रेडी हो चुका है एंड देन यहाँ पे आपको जो है हेलो आया है। वरना यहाँ पे अगर हम बाहर रखते तो वो जो है लोड होने ही लगा रहता, होने ही लगा रहता एंड देन पेज आपका कभी रेडी हो ही नहीं पाता, ठीक है। तो ये गाइस डिफरेंस होता है document.ready का। आई होप कि आपको मतलब समझ आया होगा कि डॉक्यूमेंट क्यों लगा रहे होते हैं, हम रेडी क्यों लगा रहे होते हैं, उसके अंदर हम फंक्शन क्यों पास कर रहे होते हैं एंड देन उसके अंदर हम क्यों अपना कोड लिख रहे होते हैं, ठीक है। क्योंकि ये काफ़ी यूजफुल होता है जब भी आप jQuery यूज़ कर रहे हो तो ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप document.ready ही लगा कर चलें, क्योंकि जब तक आपका पेज नहीं लोड होता, कभी-कभी ऐसी कंडीशंस आ जाती हैं कि आपका पेज लोड नहीं हो रहा तो आपका कुछ काम हो भी नहीं पाएगा, ठीक है। जब वेट करें आपकी पेज आपका रेडी हो जाए एंड देन आपकी स्क्रिप्ट वर्क करे, तो उस केस में आप यहाँ पे jQuery में document.ready यूज़ करें। तो हम हमेशा यहाँ पे document.ready यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि मैं चाहूँगा कि मेरा पेज लोड हो तब मेरी jQuery चले, ठीक है। तो ये था आज का tutorial and then next tutorial में हम क्या देखने वाले हैं, नेक्स्ट tutorial में हम देखेंगे all elements in jQuery। All elements होता क्या है, ऑल एलिमेंट्स को कैसे यूज किया जाता है jQuery में, और काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है ये टॉपिक, तो प्लीज़ चेकआउट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट tutorial में। So thank you.